Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone versus Poco X6 Pro 5G smartphone. भाई मैंने Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone के काफी सारे स्मार्टफोन के साथ हाल ही के टाइम में कंपैरिजन किए हैं, आपने देखे भी होंगे। और उनके नीचे मैंने कहा था कि भाई कमेंट करो अगर आपको किसी भी स्मार्टफोन के साथ स्मार्टफोन का कंपैरिजन चाहिए। तो काफी सारे दोस्तों ने मुझे काफी सारे सजेशन दिए, जिनमें से एक था Poco X6 Pro 5G smartphone. हालांकि दोनों ही स्मार्टफोन के प्राइसिंग में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ फीचर्स की तो भाई रियली में दोनों स्मार्टफोन की काफी तगड़ी टक्कर होती हुई हमें देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों अगर आप भी कंफ्यूजन थे इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदने के बीच में, तो आज मैं आपका ये कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना हो तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट हो सकता है, कौन सा स्मार्टफोन आपको इस प्राइस में बेहतरीन Gaming, बेहतरीन Battery बैकअप, बेहतरीन डिस्प्ले एंड बेहतरीन कैमरा प्रोवाइड करवाएगा। और अगर आपको खरीदना हो तो भाई Gaming के लिहाज से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए या कैमरा के वे से आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। तो मैं जितना हो सकेगा आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो अभी शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग वगैरह के बारे में हमने बात कर ही लिया है, जो कि Narzo 70 Pro Plus है अंडर 20,000 देखने जाता है। जबकि बात करता हूं Poco X6 Pro 5G smartphone की, तो ये 23 से 25 हजार की स्टार्टिंग प्राइस के अंदर देखने को मिल जाता है। तो चलिए अभी दोनों स्मार्टफोन के स्पेक्स से शुरुआत करते हैं और स्पेक्स की बात करता हूं तो दोनों स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन से हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं Poco X6 Pro 5G smartphone की, तो यहाँ पर बैक में वीगन लेदर में देखने जाता है, जहां पर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने जाता है। स्मार्टफोन भाई काफी अच्छा देखने जाता है, डिजाइन वाइज बैक का डिजाइन भी काफी अच्छा देखने जाता है। हैंड्स ऑन फील है स्मार्टफोन की, वो भी हमें यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। थोड़ा बॉक्सी डिजाइन हमें देखने को मिल जाता है। येलो एंड ब्लैक का भाई काफी अच्छा कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप हमारे साथ देख सकते हो। एंड फ्रंट साइड में आता हूं तो मिड पंच होल डिस्प्ले है, जहां पर हमें एमोलेड पैनल देखने को जाता है। 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है एंड बेजल्स है काफी हद तक कम देखने को जाते हैं। यहाँ पर अगर मैं स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करता हूँ तो वो भी काफी अच्छी खासी देखने को जाती है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है एंड आउटडोर विजिबिलिटी भी अगर आप स्मार्टफोन की देखोगे तो काफी अच्छी देखने को जाती है। यानी ओवरऑल अगर मैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले की बात करूँ ना तो भाई काफी अच्छी देखने को जाती है, चाहे दोस्तों व्यूज एंगल की बात करूं या डिस्प्ले के कलर्स वाइज बात करूं, दोनों ही चीजों में स्मार्टफोन काफी अच्छा देखने जाता है। सेकंडली अगर मैं बात करता हूं Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone की, तो यहाँ पर भी लुक एंड डिजाइन हमें काफी अच्छा देखने जाता है। बैक में हमें देखने जाता है ग्लोजी बैक, जहां पर ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने जाता है। यहाँ पर भी जो स्मार्टफोन है थोड़ा बॉक्सी हमें देखने को मिल जाता है। और वेट वाइज अगर मैं बात करता हूँ स्मार्टफोन की भी, ये भी इतना कोई हैवी स्मार्टफोन हमें देखने को नहीं मिलता। फ्रंट साइड में आता हूँ तो मिड पंच होल डिस्प्ले देखने जाती है, एमोलेड पैनल देखने जाता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड 2000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने जाती है। बेजल्स जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पर भी अच्छे खासे कम देखने जाते हैं, जिससे व्यूज एंगल वगैरह की बात करूँ तो वो भी यहाँ पर अच्छे देखने जाते हैं। जो डिस्प्ले के कलर्स हमें देखने मिलते हैं वो भी यहाँ पर अच्छे देखने जाते हैं। देखो यार अगर मैं डिजाइन वाइज बात करूँ तो आप मुझे बताना कि आपको इन दोनों स्मार्टफोन के डिजाइन में से कौन से स्मार्टफोन का डिजाइन अच्छा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ ना डिस्प्ले में, डिस्प्ले में भाई आपको कोई भी ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता। एक फर्क देखने मिलता है वो है 200 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का, जिसमें Poco X6 Pro 1800 nits दे रहा है तो रियल नीट्स की ब्राइटनेस दे रहा है, तो सिर्फ ये 200 नीट्स का आपको फर्क देखने जाता है। अदरवाइज कलर्स की बात करूं, रिफ्रेश रेट की बात करूं, तो व्यूज एंगल की बात करूं, हर चीज हमें अच्छी देखने मिल जाती है और सेम ही देखने मिल जाती है। लेकिन चूंकि हम यहाँ पर कंपेयर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं छोटी सी छोटी चीज भी यहाँ पर मायने रखती है और उस छोटी ही चीज की वजह से, I mean outdoor visibility की वजह से यहाँ पर Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone display के मामले में आगे निकल जाता है। करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कैमराज की। कैमरा की बात करता हूं तो Poco X6 Pro 5G हमें देखने जाता है ट्रिपल रियर कैमरा के साथ, जहां पर प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी है 8 मेगापिक्सल का एंड थर्ड है 2 मेगापिक्सल का। 4K video recording का ऑप्शन देखने जाता है। सेल्फी की बात करता हूं 16 मेगापिक्सल की सेल्फी आपको देखने जाती है। जबकि बात करता हूं Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone smartphone में देखने को मिल जाता है 50 मेगापिक्सल ट्रिपल रियर कैमरा के साथ, जहां पर प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी है 8 मेगापिक्सल का एंड थर्ड है 2 मेगापिक्सल का। यहाँ पर भी 4K video recording का ऑप्शन देखने जाता है। सेल्फी में यहाँ पर भी 16 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने जाती है एंड यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो 1080p में ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो दोनों स्मार्टफोन में जो कैमराज है काफी अच्छे देखने जाते हैं और दोनों ही स्मार्टफोन में जो रियर साइड का कैमरा है वहां पर 4K video recording का ऑप्शन देखने जाता है, जबकि सेल्फी की बात करूं तो वहां पर सिर्फ आपको 1080p में ही वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने जाता है। यानी कुल मिलाकर अगर मैं दोनों स्मार्टफोन की बात करता हूं तो काफी अच्छे देखने जाते हैं। मैं आपको दोनों स्मार्टफोन के कुछ कैमरा सैंपल्स हमारी डिस्प्ले पर दिखा रहा हूं, जिससे कि यहाँ पर आपको हेल्प हो जाएगी दोनों स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी को जानने में। और यहाँ पर अगर आप दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सैंपल्स देखोगे तो नो डाउट यार आपको इजिली पता चल जाएगा स्मार्टफोन में आपको बेहतरीन कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर मैं कैमरा के लिहाज से बात करूँ तो no doubt Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone का कैमरा है थोड़ा हमें बेटर देखने मिल जाता है, थोड़ा अच्छा परफॉर्म करता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो फाइनली अभी चल पड़ते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस एंड Battery बैकअप की तरफ। और परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो Poco X6 Pro 5G smartphone में देखने जाता है MediaTek Dimensity 8300 ultra chipset के साथ। और अगर मैं अंडर फिफ्टी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड बात करूं तो ये स्मार्टफोन भाई बेहतरीन Gaming स्मार्टफोन में से एक है और जो टॉप के लेवल के स्मार्टफोन होते हैं ना उनमें से एक ये स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है, क्योंकि भाई जो Gaming आपको देखने मिल जाती है, जो परफॉर्मेंस आपको मिलती है ना, वो यहाँ पर आपको नेक्स्ट लेवल की देखने मिल जाती है। जबकि बात करता हूँ Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone की, तो यहाँ पर सिर्फ मिलता है MediaTek Dimensity 7050 chipset, जिसमें अगर मैं MediaTek Dimensity 7050 और MediaTek Dimensity 8300 ultra के AnTuTu benchmark score भी आपको दिखाऊं तो भाई काफी ज्यादा बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर नंबर्स में ही डिफरेंस नहीं मिलता, अगर आप Gaming करोगे, आप परफॉर्मेंस देखोगे दोनों स्मार्टफोन की, आप यहाँ पर अगर दोनों स्मार्टफोन में देखोगे कि भाई ग्राफिक्स वगैरह देखोगे तो भी आपको सीधा सीधा डिफरेंस देखने को जाएगा। जो Poco X6 Pro 5G smartphone है ना, वहां पर बिल्कुल आप हाई ग्राफिक्स तक जा सकते हो इजीली भाई, हाई एंड Gaming कर सकते हो, लेकिन वो Gaming आप Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone में नहीं कर सकते। I mean अगर आप Gaming के लिए स्मार्टफोन खरीदना चाहते थे, आप बेस्ट Gaming चाहते थे, तो no doubt Poco X6 Pro 5G smartphone में आपको बेहतरीन Gaming मिल जाएगी। लास्ट एंड फाइनली अगर मैं Battery की बात करूं तो वो सेम ही देखने जाती है, दोनों स्मार्टफोन 5000 mAh की Battery के साथ आते हैं एंड 66 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आते हैं। तो ये थी दोस्तों सारी चीजें दोनों स्मार्टफोन के बारे में। हाँ, एंड्रॉइड वर्जन वगैरह की बात करूं तो सेम एंड्रॉइड 14 के साथ एंड दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने जाते हैं। अभी बात आती है कि अगर हमें इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना हो तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन किस वे में हमारे लिए बेस्ट हो सकता है। देखो वैसे अगर मैं बात करूं दोनों स्मार्टफोन अच्छे हैं, लेकिन अगर आपको चूज करना भाई Gaming के लिए एक स्मार्टफोन आपको चाहिए कि भाई पच्चीस हजार में मुझे एक डेडिकेटेड स्मार्टफोन चाहिए या इन दोनों स्मार्टफोन में से मुझे एक डेडिकेटेड Gaming के लिए स्मार्टफोन चाहिए, तो no doubt Poco X6 Pro 5G smartphone आपके लिए बेहतरीन हो सकता है, आपको काफी अच्छी Gaming वो प्रोवाइड करवाएगा। लेकिन अगर दूसरी तरफ आपको चाहिए भाई अच्छा कैमरा स्मार्टफोन, तो no doubt realme Narzo 70 Pro 5G smartphone आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से बेहतरीन कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड करवाने वाला है। तो ये था दोस्तों दोनों स्मार्टफोन का एक छोटा कंपैरिजन। कैसी लगी आपको वीडियो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।